तो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं इंजीनियरिंग की। और अगर आप भी चाहते हैं इंजीनियरिंग करना तो कई बार कंफ्यूजन हो जाता है ये कि कौन सा कॉलेज बेस्ट होगा मेरे लिए, ये कौन सा कोर्स कर लूँ, कौन सी स्ट्रीम ले लूँ, क्या कैसी समस्या है। बहुत सारे और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको गाइड करने वाला कोई नहीं होता है, तो भाई आपके लिए हम हैं। और अगर आप भी ऐसे कंफ्यूज हैं तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म है जिसको फिलअप करिए, इसके बेसिस पे हम बताएंगे क्या होगा बेस्ट आपके लिए। फिलहाल आज के इस वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं वो साउथ इंडिया में तमिलनाडु में अन्ना यूनिवर्सिटी की हमने बात करी हुई थी और अन्ना यूनिवर्सिटी की वीडियो भी पड़ी हुई है, आप जाके चेक कर सकते हैं प्लेलिस्ट में। तो अन्ना यूनिवर्सिटी से पहले ये संबद्ध हुआ करते थे, अब फिलहाल तो डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी है जिनकी हम बात यहाँ करना चाह रहे हैं। और अगर आप भी चाहते हैं इंजीनियरिंग करना तो ये Kalasalingam academy for research and education, इसको पहले कलासलिंगम इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी भी कहा जाता था। जी हाँ, 1984 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। तो पूरी की पूरी चर्चा हम यहाँ डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं इस इंस्टीट्यूशन के बारे में जो कि इंजीनियरिंग और हाँ ह्यूमैनिटी से रिलेटेड बहुत सारे कोर्सेज कंडक्ट करवाता है। लेकिन फिलहाल हम इंजीनियरिंग की ही बात करने वाले हैं। तो भाई दोस्तों मैं ज़रूर शेयर कर दीजिएगा इसको और साथ ही साथ चैनल सब्सक्राइब कर लेना है। क्यों? क्योंकि इंजीनियरिंग से रिलेटेड हर एक जानकारी, चाहे वो कोर्स हो चाहे आपके करियर की बात हो, यहाँ आपको सबसे पहले मिलने वाली है। तो चलो स्टार्ट करेंगे। यहाँ Kalasalingam academy of research and education की बात करें तो भाई ये पहले किसी और नाम से जानी जाती थी, ये आरुलमिगु कलासलिंगम कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग 1984 में इस नाम से स्टैब्लिश हुई यूनिवर्सिटी थी, जिसे कलावी वल्लल तिरु टी कलासलिंगम के द्वारा स्टैब्लिश करा गया था। और भैया यहाँ पे अगर बात करें तो आज की डेट में डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी, मतलब ये बिल्कुल यूनिवर्सिटी के जैसे ही है, अपने सारे के सारे कोर्सेज से रिलेटेड या फिर सारी चीज़ें खुद निर्णय ले सकते हैं, कहीं समस्या नहीं है। फिलहाल पहले इससे पहले अन्ना यूनिवर्सिटी से ये क्या अफिलिएटेड हुआ करते थे। इनमें अगर बात करें इस यूनिवर्सिटी की या डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी की, तो यूजी कोर्सेज, पीजी कोर्सेज और पीएचडी कोर्सेज तक ये कंडक्ट करवा देते हैं। और भैया अच्छा खासा नाम इनका है इंजीनियरिंग की कोर्सेज में, तो अपने आप में अच्छा नाम इनका है। तो अगर आप चाह रहे हैं या देख रहे हैं कि तमिलनाडु में मेरे को इंजीनियरिंग करना है तो इनको आप चाहें तो बकेट में रख सकते हैं। फिलहाल और बात करें तो बीटेक में कौन कौन सी स्ट्रीम्स जो हैं ये यहाँ से आपको कोर्सेज कंडक्ट कराते हैं। तो ये स्ट्रीम्स में एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग जो कि बहुत ही तेज़ी से डेवलप होने वाली स्ट्रीम है, याद रखिएगा, क्योंकि आगे चलकर देखो भारत तो वैसे भी कृषि प्रधान देश है ही, लेकिन अब फूड टेक्नोलॉजी एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी में हम बहुत ही एडवांस्ड रूप से बढ़ते चले जा रहे हैं, फूड प्रोसेसिंग और बाकी की चीज़ों में तेज़ी आती जा रही है। तो भैया ये इंजीनियरिंग भी आगे चल के एक अच्छा करियर आपका साबित हो सकता है। इसमें ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग ये तो बढ़ता ही जा रहा है, बायोटेक्नोलॉजी की बात करें चाहे केमिकल इंजीनियरिंग की बात कर लें, सिविल इंजीनियरिंग की बात कर लें, सिविल इंजीनियरिंग के अलावा यहाँ पे computer science engineering, electronic and communication, electrical and electronic और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग, ये पुरानी ही है। नई में एग्रीकल्चर, ऑटोमोबाइल, बायोटेक्नोलॉजी, केमिकल, ये सारी की सारी नई उभरती हुई फील्ड है। और स्ट्रीम में food engineering, information and communication technology, information technology, manufacturing engineering, ये एक अच्छा हो सकता है आपके लिए career. Mechanical engineering, aeronautical engineering, हाँ ये हर जगह नहीं होती, याद रखिएगा। बायोमेडिकल इंजीनियरिंग ये भी ठीक ठाक है, जब से कोरोना वोरोना आ गया है ना तब से थोड़ा सा बच्चों ने या फिर लोगों ने हेल्थ की तरफ भी रुझान बढ़ा दिया है अपना, तो ये भी एक अच्छा फ्यूचर आपका हो सकता है, करियर इसमें शामिल हो सकता है। तो ये तो सारी की सारी स्ट्रीम्स हैं जो कि बीटेक से रिलेटेड हैं। अगर आप चाह रहे हैं तो ये यहाँ कंडक्ट कराते हैं कोर्स इन सारी की सारी स्ट्रीम्स के। अब अगर आप बीटेक करना चाहते हैं तो कलासलिंगम को ही चुने। क्यों चुने, क्या कारण हो सकते हैं इसके पीछे? तो भाई यहाँ पे कुछ कुछ इन्होंने अपनी पॉजिटिव चीज़ें बताई हुई हैं कि भैया फैकल्टी एक्सपर्टीज़, इनकी जो फैकल्टीज़ है वो बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट्स हैं, एक्सपीरियंस्ड फैकल्टी है, अच्छी फैकल्टीज़ हैं, एकेडमिक अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे ज़्यादा आपको मिल जाएंगी, इंडस्ट्रियल कोलैबोरेशन जो है वो बहुत ज़्यादा है इंडस्ट्रीज़ के साथ, इसीलिए इनके साथ बहुत सारे प्रोग्राम ये कंडक्ट कराते हैं और बहुत सारी हाँ अलग अलग प्रकार से ये ट्रेनिंग आपको कंडक्ट करवा देते हैं। लर्न थ्रू प्रैक्टिस, हाँ इन्होंने कहा किताब से नहीं, आप अनप्रैक्टिकल करके लर्न करेंगे। एंगेजमेंट विद सोसाइटी, सोसाइटी के साथ भी इंगेज होते हैं और स्कॉलरशिप प्लेसमेंट के रिकॉर्ड्स इनके अच्छे हैं। तो ये सारी की सारी वजहें हैं जिनके बेसिस पे आप कलासलिंगम कॉलेज या इंस्टीट्यूशन को चुन सकते हैं। एलिजिबिलिटी के लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए अगर आप चाह रहे हैं और आप इसको एक हाँ एक ऑप्शन की तरह अगर देख रहे हैं मान लीजिए, तो क्या क्या एलिजिबिलिटी आपकी होनी चाहिए तब जाके ऑप्शन ये क्रिएट करें आप। तो कम से कम आपकी हायर सेकेंडरी, हायर सेकेंडरी बोले तो कक्षा बारहवीं, ट्वेल्थ क्लास पास होना चाहिए आपको, ठीक है। उसके बाद ही आप क्या कर पाएंगे, हाँ एग्जाम दे पाएंगे जेई वगैरह का। हालांकि याद रखिए ट्वेल्थ में हाँ फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। परसेंटेज के क्राइटेरिया भी कई कई बार हो जाते हैं। हाँ याद रखिए परसेंटेज क्राइटेरिया अगर हैं तो कैटेगरी से अगर बिलोंग करते हैं तो पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन आपको मिल जाता है। फिर जेई एग्जामिनेशन होगा तो जेई मेंस के बेसिस पे आपको यहाँ पे क्या हो जाता है, एडमिशन मिल जाता है। इसके अलावा एक और ऑप्शन है कि इनका kalasalingam university का एंट्रेंस एग्जामिनेशन भी कंडक्ट होता है, उसके बेसिस पे भी ये एडमिशन आपको यहाँ इन कोर्सेज में दे सकते हैं। तो दोनों ऑप्शंस हैं आपके पास। हाँ एक और ऑप्शन है तीसरा, अगर आप डिप्लोमा कर रहे हैं, डिप्लोमा मतलब पॉलिटेक्निक का नाम सुना होगा, दसवीं के बाद से पॉलिटेक्निक हो जाती है, तो उसके बेसिस पे पॉलिटेक्निक के बाद डायरेक्ट लेटरल एंट्री के बेसिस पे भी आप बीटेक कोर्सेज कर सकते हैं और बीटेक में सेकेंड ईयर में एडमिशन होता है, तो वो एक ऑप्शन हो सकता है अगर जो बच्चे पॉलिटेक्निक कर रहे हैं उनके लिए, ठीक है। हाँ भाई, इसके अलावा सिलेक्शन प्रोसेस एंट्रेंस एग्जामिनेशन के बेसिस पे होती है, जैसा मैंने बता दिया है कि कलासलिंगम पॉलिटेक्निक के अलावा, मतलब लेटरल एंट्री के अलावा, जेई मेंस के थ्रू या फिर के यू ई मतलब कि kalasalingam university का एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है उसके बेसिस। फीस स्ट्रक्चर, चूंकि भाई अच्छा नाम है तमिलनाडु में, बहुत अच्छा नाम है। ओवरऑल फीस की बात कर लें तो चार साल के ये कोर्सेज होते हैं बीटेक के, ऑब्वियसली बात है। ट्यूशन फी आप देखेंगे four lakhs twenty one thousand three hundred thirty three rupees, चार लाख इक्कीस हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपया ये पूरी फीस इन्होंने बताई है, केवल ट्यूशन फीस याद रखिएगा, है ना। कॉलेज में हॉस्टल की फैसिलिटी भी है, तो हॉस्टल फीस अलग है, बॉयज़ और गर्ल्स सबके लिए हॉस्टल है, दोनों के लिए, तो उनकी अलग अलग फीस है, अलग अलग मतलब है सेम ही रेंज, कोई अलग नहीं है। हाँ बस हॉस्टल अलग है, बॉयज़ के लिए अलग है, गर्ल्स के लिए अलग है, फीस सेम ही है। तो भाई फिफ्टी नाइन थाउजेंड से लेके एक लाख रुपए तक की फीस है। अब वो डिपेंड करता है, आपको पता है कि कितने बेड स्ट्रक्चर भी होता है, दो बेड में रह रहे हो, तीन बेड के रूम में या चार बेड के में रह रहे हो, है ना, या फिर फिर एसी नॉन एसी और ये सारी तमाम समस्याएं हैं, उसके बेसिस पे आप ये फीस यहाँ पे हो जाती है। तो हॉस्टल फैसिलिटी भी अवेलेबल है। अब साढ़े चार लाख रुपए तो पूरी फीस है सारे चारों सालों की, ये आपकी ईयर वाइज फीस है, याद रखिएगा। एक लाख साठ हज़ार जो भी आप हाँ चुनना चाहते हो हॉस्टल। वैसे मेरे ख्याल से होता ये है कि भाई चुनो तो सबसे सस्ता, क्योंकि बस शुरुआत में थोड़ी समस्या रहती है, बाद में तो फिर एक ही रूम में सारे डले रहते हैं लोग, कोई फर्क पड़ता ही नहीं है, ठीक। तो बढ़िया है। प्लेसमेंट रिकॉर्ड्स, हाँ कोई भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी कैसे आंकी जाती है, उनके प्लेसमेंट रिकॉर्ड से आंकी जाती है। तो ऑब्वियसली बात है कि अच्छे प्लेसमेंट रिकॉर्ड्स होंगे तो बच्चे आकर्षित होंगे उस कॉलेज या यूनिवर्सिटी के लिए। इनके रिकॉर्ड्स की बात करें तो यार नाइन्टी फाइव फाइव है ना, नाइन्टी फाइव परसेंट का ये प्लेसमेंट रिकॉर्ड्स बताते हैं कि हमारे जितने बच्चे हैं उनमें पंचानवे प्रतिशत बच्चों की सिलेक्शन हम करवा देते हैं। नंबर ऑफ रिक्रूटर्स की बात करें तो आठ सौ से ज़्यादा इनके पार्टनर्स हैं या रिक्रूटर्स हैं जिनसे इनके संबंध स्थापित हैं और उनके कारण यहाँ रिक्रूटर्स आते हैं और बच्चों को रिक्रूट करके ले जाते हैं। हाईएस्ट सैलरी की बात करें यानी प्लेसमेंट के हाईएस्ट पैकेज की बात करें तो तीस लाख प्रति वर्ष का इन्होंने हाईएस्ट पैकेज जो है बच्चों को ऑफर किया हुआ है। एवरेज सैलरी जो देखें तो साढ़े चार लाख रुपए की ऑन एन एवरेज सैलरी के पैकेजेस बच्चों को ये प्रोवाइड कराते हैं। तो ठीक है यार, मेरे ख्याल से ऑल टोटल फीस जो है साढ़े चार लाख रुपए आपकी पढ़ने की लग रही है और उसके बेसिस पे आपको साढ़े चार लाख रुपए प्रति वर्ष का अगर पैकेज मिलता है तो वो कहीं से खराब मुझे नहीं लग रहा है। टॉप रिक्रूटर्स में देखें तो I B M, H C L, Accenture, Wipro, Amazon और मॉर्गन स्टैनली टाइप की। मॉर्गन स्टैनली तो डेटा एनालिसिस कंपनी है। इसके अलावा ये सारी की सारी I T field की कंपनीज हैं, एम एन सीज हैं और ऑब्वियसली बात है साउथ में है आप तो चेन्नई या तमिलनाडु में बात करें तो अच्छी कंपनीज आपको यहाँ पे IT sector की मिल जाती हैं जो रिक्रूट कर लेती हैं। रिक्रूटर्स की हमने बात करी ली, ये प्लेसमेंट्स हैं जो कि आप देख पा रहे होंगे कि सबसे ज़्यादा बच्चों को लेके जा रही कौन, आईटीज़ की ही कंपनी। चाहे नहीं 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 यहाँ पोलो टायर्स IT नहीं है, ऑब्वियसली बात है, टेक महिंद्रा भी नहीं है, है ना।
हाँ रेनॉल्ट भी नहीं है। तो बाकी की आप ये देख लें टीसीएस वगैरह, ये कंपनीज ऐसी हैं जो ले जाती हैं बच्चों को। अच्छा, इन्होंने कुछ कुछ अपने एनआईआरएफ रैंकिंग के बारे में भी बताया है। ये थर्टी फिफ्थ जो है रैंक एनआईआरएफ की रैंकिंग है ओवरऑल यूनिवर्सिटी रैंक में इन्होंने प्राप्त करी हुई है। थर्टी नाइन्थ रैंक इंजीनियरिंग कैटेगरी में और फिफ्टींथ रैंक पे ओवरऑल कैटेगरी में ये आते हैं। तो भाई ऑब्वियसली बात है, इतनी अच्छी रैंकिंग एनआईआरएफ अगर दे रही है तो यार टॉप कॉलेजेस या यूनिवर्सिटी में नाम आ ही रहे हैं, तो इसीलिए बच्चे ज़्यादा प्रेफर करते हैं इसको। ठीक है, एशिया में बात करें ओवरऑल रैंकिंग में तो 600 से 650 के बीच में ये यूनिवर्सिटी का ओवरऑल एशियन यूनिवर्सिटीज़ की बात करें उसमें आती है। स्कॉलरशिप बहुत सारी ये प्रोवाइड कराते हैं। एक तो भैया ये खुद के कॉलेज की ही kalasalingam institute ऑफ इंजीनियरिंग की, ये अलग-अलग हाँ परसेंटेज के बेसिस पे आपकी स्कॉलरशिप हो जाती है। जैसे मान लीजिए अगर आपने हाँ जो यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन दिया था उस पर नाइन्टी टू हंड्रेड परसेंट अगर आप स्कोर करते हैं तो लगभग पचास प्रतिशत की आपकी फ़ीस जो है वो वेव ऑफ हो जाती है, है ना, कंसेशन हो जाता है। उसी के बेसिस पे आपके कितने मार्क्स आते हैं उसके हिसाब से आपके ये हाँ परसेंटेज हो जाते हैं फीस वेवर होने के, वेव ऑफ। ठीक है, तो अच्छी बात है, बच्चे बहुत ज़्यादा इस पर फोकस करते हैं। इसके अलावा चैरिटी स्कॉलरशिप्स भी हैं अलग-अलग, है ना। चैरिटी स्कॉलरशिप में हंड्रेड परसेंट आपकी कंसेशन फीस वेव ऑफ हो जाती है। स्टेट रैंक होल्डर जो है टॉप टेन, हाँ तमिलनाडु में जिन्होंने स्टेट रैंक होल्ड करी होगी उनकी हंड्रेड परसेंट फीस वेव ऑफ हो जाती है। टॉप थ्री डिस्ट्रिक्ट रैंक वाले बच्चों की पचहत्तर प्रतिशत फीस वेव ऑफ हो जाती है। तो ऐसी बहुत सारी व्यवस्थाएं हैं। State, national level sports personality है, अगर आप स्पोर्ट खेलते हैं तो उसके बेसिस पे भी आपकी कुछ फीस वेव ऑफ हो जाती है। हॉस्टल अकोमोडेशन में भी कमी आ जाती है। सारी की सारी ऐसी चीज़ें आपको प्रोवाइड हो जाती हैं स्कॉलरशिप के बेसिस पे। चलिए फ़ी वेवर की बात कर लें तो यहाँ पे फ़ी कंसेशन अगर है कैसे होता है, तो भाई ऐसे होता है कि पचास प्रतिशत की फ़ीस आपकी क्या हो जाती है, वेव ऑफ हो जाती है अगर आपने पंचानवे प्रतिशत से ज़्यादा ट्वेल्थ क्लास में पीसीएम सब्जेक्ट में लेके आए हो तो ऑब्वियसली बात है नाइन्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा अगर लेके आ रहे हो तो आप वैसे भी हाँ किसी ना किसी रैंक के होल्डर ही होंगे, ऑब्वियसली बात है। ठीक है, सीबीएसई के लिए अलग क्राइटेरियाज हैं, स्टेट बोर्ड्स के लिए अलग क्राइटेरियाज हैं और ऐसे में आपकी ये फीस वेव ऑफ हो जाती है। तो बढ़िया है, अच्छी चीज़। क्या क्या फैसिलिटीज़ हैं यहाँ पे यूनिवर्सिटी में, तो हर वीडियो में मैं कई बार बताता हूँ कि फैसिलिटीज़ ये बेसिक फैसिलिटीज़ हैं, अगर ये नहीं है तो वो यूनिवर्सिटी किसी काम की भी नहीं है। चलिए बात करें कैफेटेरिया, जिम्नेशियम, हॉस्पिटल या मेडिकल फैसिलिटी, वाईफाई कैंपस। आजकल आधुनिक तौर पर बनाए जाने वाले कैंपसेस में वाईफाई इनेबल्ड कैंपस ही होते हैं। शटल सर्विसेज है, ऑडिटोरियम, एसी क्लासरूम।
Convenience store, guest house, bank ATM facility, post office, sports facilities. तो ये तमाम ऐसी फैसिलिटीज़ हैं जो हर एक कॉलेज में बेसिक फैसिलिटीज़ के तौर पे होती हैं। इनके बिना तो कोई कॉलेज या यूनिवर्सिटी किसी अस्तित्व की बात ही नहीं होती। केवल पढ़ाई करना कॉलेज यूनिवर्सिटी का काम नहीं होता। बच्चों को चहुमुखी विकास बोलते हैं ना, हाँ, ओवरऑल डेवलपमेंट वो होना ज़रूरी है। तो ये सारी की सारी व्यवस्थाएं यहाँ इस यूनिवर्सिटी में आपको मिल जाती हैं। और भाई साहब ये आपको बता दें, इसके अलावा भी कई ऐसी चीज़ें होती हैं जो नहीं होती मुहैया। तो अगर आपको भी डाउट है, डिस्प्यूट है, क्या कॉलेज, कौन सा कोर्स किस प्रकार से मेरे लिए बेस्ट हो सकता है, फ्यूचर में क्या मैं ग्रोथ कर सकता हूँ इनके बेसिस पे, और ये अगर जानना चाहते हैं तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म है जिसको फिलअप करिए और आपकी प्रोफाइल के आधार पे हम बताएंगे क्या होगा आपके लिए बेस्ट। तो भाई ये रहा आज का video, Kalasalingam institute of engineering की बात कर रहे थे हम यहाँ पे। तो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना है, दोस्तों में शेयर ज़रूर कर देना और चैनल तो सब्सक्राइब कर ही लेना। क्यों? क्योंकि सारी जानकारी इंजीनियरिंग से रिलेटेड यही इसी चैनल पर आपको मिलने वाली है। तो मिलेंगे अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.